नमस्कार दोस्तों, वन इंडिया में मैं प्रशांत आप सभी का स्वागत करता हूं। महेंद्र सिंह धौनी ने पिछले साल अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा कर दी, जिससे फैंस हैरान रह गए थे। इतना ही नहीं, चयनकर्ताओं का भी ऐसा ही रिएक्शन था, क्योंकि MS Dhoni एक साल से अधिक समय तक नहीं खेले थे, क्योंकि धौनी ने 2019 के एकदिवसीय विश्व कप के बाद क्रिकेट से विश्राम ले लिया था। हालांकि फैंस को उम्मीद थी कि धौनी टी विश्व कप में खेलेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हो सका और उन्होंने इंडियन प्रीमियर लीग यानी आईपीएल 2020 से पहले रिटायर होने का फैसला कर लिया। अब चयनकर्ताओं की समिति के सदस्य रहे Sarandeep Singh ने बड़ा खुलासा किया है कि चयन समिति चाहती थी कि MS Dhoni T World Cup खेलें, क्योंकि वो फिट थे। T20 World Cup पिछले साल अक्टूबर में ऑस्ट्रेलिया में खेला जाना था, लेकिन कोरोना महामारी के कारण इसे स्थगित कर दिया गया। इसी वजह से MS Dhoni ने भी संन्यास का ऐलान कर दिया था, क्योंकि वो एक और साल इंतजार नहीं कर सकते थे। हालांकि उन्होंने उसी समय इस बात का फैसला किया था कि वे कुछ और साल आईपीएल खेलेंगे। Sarandeep Singh ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि निश्चित रूप से उन्हें खेलना था। हम भी यही सोच रहे थे कि उन्हें निश्चित रूप से टी विश्व कप खेलना चाहिए। वो फिट थे, उनके ना खेलने का कोई कारण नहीं था। हम हमेशा पहले खिलाड़ियों की फिटनेस देखते हैं और वो कब तक खेल सकते हैं इस पर भी ध्यान रखते हैं, और माही उस समय सबसे ज्यादा फिट थे। उन्होंने कभी अभ्यास ब्रेक तक नहीं लिया था। वैकल्पिक अभ्यास में भी माही मौजूद रहते थे और आप देखते हैं कि ऐसा कभी नहीं हुआ कि चोट के कारण वो खेल से चूक गए हों, इसलिए उन्हें सभी का इतना सम्मान मिला है। उन्होंने आगे कहा, हमने हमेशा महसूस किया कि एक खिलाड़ी जिसने भारत के लिए इतना खेला और इतनी सारी ट्रॉफी जीती, एक भी ट्रॉफी नहीं है जो उन्होंने नहीं जीती है, वो मौका पाने का हकदार है। चयन समिति के मुताबिक MS Dhoni को टी विश्व कप खेलना चाहिए था। ये मेरी व्यक्तिगत राय और सभी की राय थे। भारतीय क्रिकेट टीम के चयनकर्ताओं के रूप में Sarandeep Singh का कार्यकाल 2020 को समाप्त हो गया था। वो उस समिति का हिस्सा थे जिन्होंने 2019 विश्व कप के लिए टीम चुनी थी। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। तमाम स्पोर्ट्स अपडेट के लिए बने रहें वन इंडिया के साथ।